है कि इस ब्लॉक का पहला तत्व कौन सा है। देखिए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे इस चैनल पे ऑलरेडी दो वीडियो अपलोडेड है आवर्त सारणी से रिलेटेड, पीरियोडिक टेबल से रिलेटेड। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो देख, देख सकते हैं और काफ़ी कुछ सीख सकते हैं। बेसिकली आज के इस वीडियो में मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराने वाला हूं, लेकिन उस पहले वाले जो दो वीडियो मैंने बनाया है उसमें बहुत अच्छे तरीके से पीरियोडिक टेबल को समझाया भी है, तो आप जाकर के उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की, इस ब्लॉक का पहला तत्व कौन सा होता है। तो देखिए मैं कोशिश करूंगा कि आपको स्क्रीन पे एक पीरियोडिक टेबल दिखा दूं और वहां पे छोटे से पॉइंट में आपको समझा देता हूं। एस ब्लॉक पूरे आवर्त सारणी को चार ब्लॉक्स में बांटा गया, एस पी टी एफ। और सबसे जो पहला तत्व होता है, ये एस ब्लॉक का जो पहला तत्व होता है वो हाइड्रोजन होता है, यानी राइट आंसर यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए बनेगा। बस यहाँ पे आपको बस क्वेश्चंस को देखना है और अच्छे तरीके से क्वेश्चंस को याद रखना है, क्योंकि एग्जाम्स में डेफिनेटली यही सब क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। अगर आपको समझ में आ जाएगा, सारे क्वेश्चंस याद हो जाएंगे तो आप आसानी से वहाँ पे कर सकते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में कितने आवर्त और कितने समूह या फिर वर्ग होते हैं? तो देखिए आवर्त हम किसे कहते हैं, जो पीरियोडिक टेबल में हॉरिजॉन्टल लाइन जो देखते हैं आप इसको, जिसको हम लोग हिंदी में क्षैतिज रेखा कहते हैं, क्षैतिज जो रेखा है इसको आवर्त कहा जाता है। और जो वर्टिकल लाइन है, यानी कि जो इस तरह से स्तंभ कह सकते हैं, इसे हम लोग वर्ग कहते हैं या फिर समूह कहते हैं। जो आवर्त होता है इसकी संख्या टोटल सात है, और जो ये इस तरह के वर्टिकल लाइन लंबवत जो लाइन खींची जाती है उसकी संख्या टोटल अठारह है। तो यानी सात और अठारह यहाँ पे राइट आंसर बनेगा, आवर्त और समूह। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आवर्त सारणी में बाएं से दाएं धात्विक गुण में क्या होगा, धात्विक के गुण क्या होंगे। तो अगर हम मानते हैं कि ये हमारा पीरियोडिक टेबल है, तो आपको एक चीज़ बता दूं कि जो धातु होते हैं, धातु को हम लोग बाएं की तरफ रखें और अधातु को दाएं तरफ रखा गया। अब क्वेश्चंस में कह रहा है कि बाएं से दाएं की तरफ जाना है, यानी लेफ्ट से लेकर के हम राइट तरफ जाते हैं तो हम लोग अधातु की तरफ बढ़ रहे हैं, यानी कि धात्विक जो गुण होगा वो घटेगा, यानी कि राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि ऐसा क्यों होता है, तो ऐसा इसलिए होता है आ, क्योंकि आपको ये बस ध्यान रखना है कि आयनन ऊर्जा वृद्धि होती है, आयनन ऊर्जा वृद्धि होगा तो जो धात्विक गुण होगा उसमें हम लोग कमी कहेंगे। अब एक छोटा सा पॉइंट और याद रखिएगा, ये तो बात हुई कि आवर्त सारणी में अगर हम बाएं से दाएं जाते हैं तो वहाँ पे क्या होगा, घटेगा। लेकिन अगर यही सेम क्वेश्चन रहता कि अगर वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर जाते हैं तब क्या होगा, तब वहाँ पे हम लोग धात्विक गुण को बढ़ाएंगे। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, दोनों क्वेश्चंस बन सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले तत्वों के आवर्त सारणी में वर्गीकृत किया? तत्वों के सबसे पहले आवर्त सारणी को वर्गीकृत किया था मेंडलीफ ने, मेंडलीफ ने, ऑप्शन ए। आधुनिक आवर्त सारणी धातुओं में उपधातु और अधातु किस ब्लॉक में पाए जाते हैं? आधुनिक आवर्त सारणी को किसने तैयार किया था, ये याद रखिएगा, मोस्ले ने तैयार किया था। सिर्फ और सिर्फ अगर आपसे पूछ ले कि आवर्त सारणी को किसने तैयार किया तो मेंडलीफ, लेकिन अगर आधुनिक आवर्त सारणी पूछे तो वहाँ पे हम लोग मोस्ले को टिक करेंगे। ठीक है, अब प्रश्न में पूछा गया कि धातुओं में उपधातु और अधातु को किस ब्लॉक में रखा गया, तो ये ध्यान रखेंगे डी ब्लॉक में रखा गया, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आवर्त चार में तत्वों की संख्या क्या है? आवर्त चार में, तो बस सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है कि आवर्त किसे कहते हैं, वर्ग किसे कहते हैं। मैंने आपको बता दिया कि आवर्त क्या होता है, वर्ग क्या होता है। आवर्त हम लोग हॉरिजॉन्टल लाइन को कहते हैं और वर्ग हम लोग वर्टिकल लाइन को कहते हैं। तो आवर्त की बात कर रही है तो आवर्त अगर हम पीरियोडिक टेबल आपके सामने, आप पीरियोडिक टेबल को ध्यान से समझिए। अगर हम आवर्त चार की बात करते हैं तो पहला आवर्त देखिए ये हो गया, दूसरा आवर्त, तीसरा आवर्त और चौथा आवर्त। पहले आवर्त में सिर्फ हाइड्रोजन है और यहाँ पे हीलियम है, राइट, दो ही हो। और अगर हम दूसरे आवर्त की बात करें तो दूसरे आवर्त में यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, लिथियम दिखेगा, लिथियम दिखेगा और इस तरह से आगे बढ़ सकते हैं। तो आप इसको कैसे काउंट करते हैं, तो पहले आवर्त में दो तत्व होते हैं, दूसरे आवर्त में हमारा आठ होता है, तीसरे आवर्त में भी आठ होता है, चौथे आवर्त में अट्ठारह होता है और पांचवें जो आवर्त होता है इसमें हम लोग ध्यान रखेंगे, इसमें आपका भी, इसमें भी अट्ठारह होता है, ठीक है। ये आपको बस क्रम याद रखना है कि पहले आप काउंट करके भी देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, काउंट कर लीजिए, उसमें आपको मिल जाएगा। पहले आवर्त में दो तत्व है, दूसरे में आठ, तीसरे में भी आठ और चौथे में अट्ठारह और पाँचवें भी अट्ठारह। ये आपको याद रखना है। पाँच मोस्टली पूछे जाते हैं, पाँच आप याद रखिए, राइट। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन क्या बनेगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, आवर्त सारणी में एक ही समूह में एक ही समूह के तत्वों की समान विशेषता क्या होती है? आवर्त सारणी में एक ही समूह के तत्वों की समान विशेषता क्या होती है? यहाँ पे हमारा सही आंसर बनेगा कि बाहरी सेल में इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो बाहरी सेल में इलेक्ट्रॉन समान होते हैं। यहाँ पे राइट आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, जब हम आवर्त सारणी में समूह या फिर वर्ग में, समूह का है या फिर वर्ग है, दोनों का मतलब एक ही है, लेकिन आवर्त अलग होता है, ठीक है। तो हम आवर्त सारणी में समूह या फिर वर्ग में नीचे की ओर जाते हैं तो क्या होता है, नीचे की ओर जाते हैं तो पूछा जा रहा है कि क्या होगा। तो इसमें होता है आपका कि कोषों की जो संख्या होती है वो बढ़ जाती है, कोषों की संख्या बढ़ जाती है। यहाँ पे सी आंसर टिक करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी एक क्षार धातु है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझेगा। अगर हम पूरे पीरियोडिक टेबल को ध्यान से कर देखें तो इसमें बांटा गया, पहला वर्ग हो गया, दूसरा वर्ग होता है, तीसरा वर्ग, इस तरह से टोटल 18 वर्गों में बांटा गया। तो जो क्षार धातु होता है, जो पहला आप यहाँ पे देख रहे हैं, फर्स्ट जो रो देखेंगे, सॉरी फर्स्ट कॉलम देखेंगे, उसमें आप देखेंगे हाइड्रोजन है, लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है, रूबिडियम है, सीजियम मिलता है और फ्रांसियम मिलता है। यानी कि ये जो सभी तत्व हैं, ये सभी जो तत्व हैं उसको क्षार धातु कहा जाता है। इसको इंग्लिश में हम एल्कली मेटल, हाँ, एल्कली मेटल कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है कि सोडियम इसी में, पोटेशियम भी और लिथियम भी, यानी राइट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे उपरोक्त सभी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे कि आवर्त सारणी का पहला जो वर्ग होता है वो क्षार धातु होता है, ठीक है। पहला जो वर्ग होता है वो क्षार धातु होता है, जबकि जो दूसरा अगर आपसे पूछे कि जो दूसरा वर्ग होता है वो क्या होता है, तो ये क्षारीय मृदा धातु होता है, क्षारीय मृदा धातु होता है। आगे इसके बारे में आपको बताऊंगा। नेक्स्ट वन, उत्कृष्ट गैसों की इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है?
उत्कृष्ट गैस किसे कहते हैं? अगर हम पीरियोडिक टेबल में लास्ट वाले चीज़ को देखें, लास्ट वाले जो वर्ग होता है जिसको हम लोग 18 कहते हैं, वर्ग 18, तो इसमें जितने भी तत्व हैं वो सभी इनर्ट गैस होते हैं। इनके बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होती है वो पूरा तरह से पूर्ण होता है, यानी जो पहले कोश में दो होना चाहिए तो दो बिल्कुल होता है, दूसरे में आठ होना चाहिए तो आठ होता है, यानी कोई भी इसमें खाली इलेक्ट्रॉन नहीं बचता है। तो शून्य इलेक्ट्रॉन यानी कि जो इनकी संयोजकता होती है जिसको वैलेंसी कहते हैं, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन, वो बिल्कुल पूरा भरा होता है, कोई भी एक्स्ट्रा नहीं होता है, इसलिए इनको हम कहते हैं लगभग शून्य होता है, यानी ऑप्शन ए को टिक करेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। और फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को हमारा ये वीडियो डेफिनेटली पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और आज के इस वीडियो का लाइक का मैं टारगेट रखता हूँ 700 लाइक्स, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने में। तो बस थोड़ा सा आप लोग प्यार दीजिए और इस वीडियो का लाइक का टारगेट 700 ज़रूर कंप्लीट करें और साथ ही साथ चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए, क्योंकि यहाँ पे आपको इस तरह से मज़ेदार कंटेंट मिलती रहती है। तत्वों का पहले वर्गीकरण किसने किया था? तो मैंने आपको ऊपर बताया था कि तत्वों का जो वर्गीकरण सबसे पहले किया गया वो डेबेराइन ने किया था। डेबेनर कह सकते हैं, डेबे डेबेराइन कहीं नहीं देता, तो डेबेनर ने सबसे पहले किया था। लेकिन आवर्त सारणी को सबसे पहले मेंडलीफ ने तैयार किया, लेकिन आधुनिक आवर्त सारणी को मोस्ले टिक करेंगे। तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पे राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन डी, तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण डेबेनर ने किया था। अगला पॉइंट, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक का नियम। त्रिक का नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो त्रिक का नियम अक्सर क्वेश्चन पूछा था। त्रिक का नियम भी आपका डोबेरेनर का ही है, डोबेरेनर का त्रिक नियम, ये आपको याद रखना है। और न्यूलैंड का अष्टक नियम होता है, जैसे यहाँ पे क्वेश्चन देख सकते हैं, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित अष्टक नियम किसने दिया? अष्टक नियम न्यूलैंड्स का अष्टक नियम, यहाँ पे सी को टिक करेंगे। तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्त फलन होते हैं, यह नियम किसने दिया था? मैंने आपको अच्छे तरीके से बताया है कि त्रिक नियम क्या होता है, अष्टक नियम क्या होता है। आप हमारे उस वीडियो को देख लीजिए, मैंने जो आपको पहले रिकमेंड किया था। हो सके तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक देने की कोशिश करूँगा, या फिर आप हमारे वीडियो को सर्च भी कर सकते हैं, periodic table online study zone, ठीक है। तो तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण गुण उनके परमाणु भारों के, ध्यान रखिएगा, परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। ये जो तैयार किया गया था परमाणु भारों के अकॉर्डिंग, वो मेंडलीफ ने तैयार किया था, लेकिन बाद में जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें परमाणु क्रमांक पर तैयार किया मोस्ले ने, तो ये ध्यान रखिएगा। फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर आपका ऑप्शन ए बनेगा, क्योंकि इसमें परमाणु भार से क्वेश्चंस पूछे गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन कि आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया। आधुनिक आवर्त सारणी में तो ऊपर आपने देखा कि जो मेंडलीफ ने तैयार किया था वो परमाणु भार के अकॉर्डिंग तैयार किया था, लेकिन आधुनिक आवर्त सारणी में मोस्ले ने इसको बढ़ते हुए परमाणु क्रमांक के आधार पर तैयार किया, यानी राइट आंसर आपका ऑप्शन डी होगा, ठीक है, डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न देखिए, अक्रिय तत्वों को किस समूह के सदस्य हैं? अक्रिय तत्व जिसको हम लोग निष्क्रिय गैस, इनर्ट गैस के नाम से जानते हैं, ये पीरियोडिक टेबल के लास्ट वाले वर्ग में आते हैं, यानी कि अठारहवें वर्ग में आता है। तो राइट आंसर क्या होगा? जिसको शून्य समूह के नाम से भी जाना जाता है, अठारहवें समूह को शून्य समूह के नाम से भी जानते हैं। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला पॉइंट्स, क्षार धातुओं को आवर्त सारणी के किस समूह में रखा गया? क्षार धातुओं को समूह, आवर्त सारणी के किस समूह में रखा गया? तो मैंने आपको क्या बताया था कि जो क्षार धातु होते हैं वो हमारे पीरियोडिक टेबल का जो पहला वर्ग है, पहला जो, जिसको हम लोग कॉलम कह सकते हैं, उसी में रखा गया। तो ये क्या बनता है? राइट आंसर बनेगा ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है, इसको याद रखिएगा, फर्स्ट का ए होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किस समूह के तत्वों को सिक्का धातु कहा जाता है? सिक्का धातु या फिर मिश्र धातु के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन बी, फर्स्ट का बी आएगा, फर्स्ट का बी, या फिर हम समूह ग्यारह कह सकते हैं, समूह ग्यारह। और इसके अंतर्गत क्या-क्या तत्व आते हैं? तो इसमें हम लोग कॉपर रख सकते हैं, इस तरह से ध्यान रखिएगा। तो समूह ग्यारह के जो तत्व होते हैं इसको सिक्का धातु या फिर मिश्र धातु कहते हैं, या फिर इसको हम लोग फर्स्ट के बी के नाम से जानते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, सबसे हल्की धातु कौन सी है? सबसे हल्की धातु कौन सी है? सबसे हल्की धातु लिथियम को टिक करेंगे, ऑप्शन डी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि सबसे हल्की धातु तत्व कौन सा है, तो वहाँ पे हम लोग हाइड्रोजन को टिक करेंगे। कौन सा तत्व सबसे अधिक ऋणात्मक होता है? सबसे अधिक ऋणात्मक कौन सा होता है? फ्लोरीन, ऑप्शन बी फ्लोरीन। अगला पॉइंट, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला धातु कौन सा है? ध्यान रखेंगे प्रश्न में धातु पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे राइट आंसर किसे टिक करेंगे? ऑप्शन बी को। अगर आपने ऑप्शन ए को टिक किया तो आपने गलती की है, क्योंकि अगर क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तत्व कौन सा है, तब वहाँ पे हम ऑक्सीजन को टिक करते हैं। फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर आपका बनेगा ऑप्शन बी एल्युमिनियम। संक्रमण तत्व की विशेषता है, संक्रमण तत्व किसे कहते हैं? डायरेक्ट आपसे पूछा जाएगा कि किस ब्लॉक के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है, तो डी ब्लॉक के तत्वों को, डी ऑर्बिटल, ऑप्शन ए। प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य कौन होता है? प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य, क्वेश्चंस का मतलब समझ रहे हैं क्या कह रहे हैं? प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य, यानी अगर हम पहला आवर्त को उठाते हैं कुछ इस तरह से, पहला आवर्त अगर ये उठाते हैं तो इसका अंतिम क्या बनेगा? ये बनेगा। यानी अगर हम फर्स्ट वाले आवर्त को उठाते हैं तो पहले क्या है, पहले यहाँ पे आप हाइड्रोजन होगा और दूसरे पे आपका हीलियम होगा। तो हीलियम क्या है? एक प्रकार का अक्रिय गैस है। यानी कि हमने अब देखा था अगर यहाँ पे भी दूसरे उठाते तो दूसरे पर भी आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आपका कह सकते हैं नियॉन होगा, ठीक है, नियॉन, जो कि नियॉन भी एक प्रकार का अक्रिय गैस है। ये सभी आपका लास्ट में जो होगा शून्य समूह या फिर समूह अट्ठारह के तत्व कहते हैं, इनर्ट गैस, ये सभी आपका निष्क्रिय गैस के अंतर्गत आएगा, यानी राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, ऑप्शन सी। ठीक, अगर उसी तरह से क्वेश्चंस पूछा जाता है जैसे कि प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य, जिस तरह से यहाँ पे अंतिम सदस्य पूछा गया था, तो प्रथम सदस्य पूछा जाता तो क्या होगा? प्रथम सदस्य क्षार धातु होता है, मैंने आपको बताया था ना, तो एक क्षार धातु होता है। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए को टिक करेंगे, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट वन की निम्न में से किस तत्व में न्यूट्रॉन की संख्या जीरो होता है? न्यूट्रॉन की संख्या कैसे निकालते हैं? अगर हम द्रव्यमान संख्या में से प्रोटॉन की संख्या, सॉरी द्रव्यमान संख्या में से अगर हम परमाणु संख्या को घटा दें तो वहाँ पे हमें आ, मिल जाएगा न्यूट्रॉन की संख्या। तो अगर हम हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन का परमाणु संख्या कितना होता है? एक होता है, और इसका द्रव्यमान भी लगभग एक ही के बराबर होता है। तो अगर मैं दोनों में से घटा दूँ तो ज़ीरो ही आएगा।
तो राइट आंसर क्या बनेगा? Option C hydrogen. Next question, आवर्त सारणी में गैसों की कुल संख्या कितनी है? आवर्त सारणी में गैसों की कुल संख्या कितनी है? तो टोटल ग्यारह गैस है, यानी ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, विद्युत ऋणात्मकता की प्रवृत्ति के अनुसार अधातुएं आवर्त सारणी में किस ओर रखी गई है? स्टार्टिंग में ही बताया था, थर्ड क्वेश्चन में आपको बताया गया था कि हम लोगों ने धातु को कहाँ पे रखा है और अधातु को कहाँ पे रखा है। तभी तो बताया था कि धात्विक गुण अधात्विक गुण बढ़ता घटता है। तो देखिए अधातु जो है, अधातुएं हम लोगों ने रखा है इसको दाईं ओर, ठीक है, दाईं ओर रखा गया, यानी कि दाहिनी ओर ऊपर में रखा गया। पीरियोडिक टेबल भी आप देख करके समझ सकते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन ए, दाहिनी ओर ऊपर में रखा गया। आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं बढ़ने पर विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है? बाएं से दाएं बढ़ने पर, बाएं से अगर हम दाएं बढ़ते हैं तो विद्युत ऋणात्मकता क्या होता है? विद्युत ऋणात्मकता बढ़ता है, ठीक है, विद्युत ऋणात्मकता बढ़ता है, ऑप्शन बी होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट वन कि मेंडलीफ के आवर्त सारणी में कौन से तत्वों को क्षार धातु एवं हैलोजन दोनों ग्रुप में रखा गया था? हैलोजन किसे कहते हैं? ग्रुप सत्रह के जो तत्व होते हैं उनको कहा जाता है हैलोजन तत्व, ठीक है। और मेंडलीफ ने यही गलती की थी, यहाँ पे इसका हाइड्रोजन का स्थान निश्चित नहीं था, इस वजह से इसको मान्यता नहीं मिली और बाद में मोस्ले ने अपना आधुनिक आवर्त सारणी को तैयार किया था। तो क्षार धातु एवं हैलोजन को, हाइड्रोजन सॉरी हैलोजन दोनों में रखा गया था, कौन? हाइड्रोजन को। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर, बाएं से दाएं, ध्यान रखेंगे, बाएं से अगर हम दाएं बढ़ते हैं तो परमाणु के आकार में क्या होगा? परमाणु के आकार घटता है, ठीक है, परमाणु का आकार घटता है, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, परमाणु का आकार घटता है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि किसी वर्ग में, यहाँ पे तो आवर्त है, आवर्त की बात मतलब कि ये इस तरह की बात की जा रही है इधर की तरफ, लेकिन अगर वर्ग में कहा जाता इस तरह से वर्टिकल लाइन में कहा जाता है कि अगर ऊपर से नीचे की ओर अगर हम जाते हैं तो परमाणु के आकार में क्या होगा, तो परमाणु का आकार वहाँ पे बढ़ता है, राइट, ये ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट वन, लेंथेनाइड्स तत्वों के परमाणु संख्या का विस्तार क्या है? आपने पढ़ा होगा लेंथेनाइड एक्टिनाइड श्रेणी के जो तत्व होते हैं, जैसे जो लेंथेनाइड होते हैं वो अंठावन से लेकर के इकहत्तर तक के तत्वों को लेंथेनाइड कहा जाता है और नब्बे से लेकर के एक सौ तीन तक के तत्वों को एक्टिनाइड कहा जाता है। कभी-कभी आपसे ये पूछा जा सकता है कि जो लेंथेनाइड और एक्टिनाइड जो तत्व हैं इनको किस ब्लॉक में रखा गया है, तो ये ध्यान रखिएगा ये एफ ब्लॉक के तत्व आते हैं, ठीक है, एफ ब्लॉक के अंतर्गत रखा गया। चलिए नेक्स्ट वन, एक्टिनाइड्स और लेंथेनाइड्स तत्वों को आवर्त सारणी में कहाँ पर रखा गया? अगर आप पीरियोडिक टेबल को ध्यान से देखेंगे तो इनका दोनों का अलग एक ग्रुप ही बनाया गया। लास्ट में आप देखेंगे दो अलग-अलग ग्रुप रहते हैं, तो एक होता है आपका लेंथेनाइड का और एक होता है आपका एक्टिनाइड का। तो यहाँ पे कह सकते हैं आवर्त सारणी के नीचे अलग-अलग दो क्षैतिज कतारों में रखा गया एक्टिनाइड और लेंथेनाइड को, राइट।
अगला पॉइंट्स, समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु के आकार में क्या होता है? मैंने अभी जस्ट बताया कि अगर परमाणु के आकार की बात की जाती है तो ऊपर से अगर हम नीचे जाएंगे तो बढ़ेगा, लेकिन अगर हम बाएं से दाएं की तरफ जाएंगे तो घटेगा। तो प्रश्न में क्या है, ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु के आकार में क्या परिवर्तन होता है? तो परमाणु का साइज बढ़ता है, ऑप्शन ए साइज बढ़ता है। आवर्त सारणी में किसी वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर तत्वों का धात्विक गुण क्या हो? स्टार्टिंग में ही हम लोगों ने डिस्कस किया था कि अगर हमने यहाँ पे क्या है, इधर हमारा धातु होता है, इधर अधातु होता है। अगर हम बाएं से दाएं की तरफ बढ़ेंगे तो अधात्विक गुण बढ़ता है, लेकिन धात्विक गुण क्या हुआ, धात्विक गुण कम, क्योंकि इधर से हम लोग इसके तरफ जा रहे हैं तो डेफिनेटली ये कम हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम ऊपर से नीचे की ओर जा रहे हैं तो यहाँ पे क्या हुआ कि धात्विक गुण बढ़ता है, धात्विक गुण बढ़ता है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट वन, आधुनिक आवर्त सारणी के वर्ग, आ, वर्ग ग्यारह के तत्व क्या कहलाते हैं? वर्ग ग्यारह के तत्व, सॉरी ग्यारह नहीं, यहाँ पे सेकंड की बात की जा रही है, सेकंड की बात की जा रही है, ठीक है, सेकंड। जैसे फर्स्ट जो आपका है पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट ये हो गया, सेकंड ये हो गया, तो सेकंड वाले की बात की जा रही है। सेकंड को क्या कहते हैं? सेकंड को हम लोग क्षारीय मृदा धातु के नाम से जानते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह मैंने आपको बताया था फर्स्ट वाला जिसको क्षार धातु कहा जाता है, क्षारीय धातु, उसी तरह से क्षारीय मृदा धातु के नाम से इसको जानते हैं सेकंड वाले को। और पिछली बार भी एग्जाम्स में यही क्वेश्चन पूछा गया था क्षारीय मृदा धातु से, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। एम कोष में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या होती है, ये कैसे निकाला जाता है? तो ये आपको याद रखना है कि के एल एम एन कुछ भी पूछा जा सकता है आपसे कि के एल एम एन में से कोई भी एक पूछा जा सकता है कि इसमें इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होगी। तो इसको निकालने के लिए टू एन स्क्वायर आप याद रखिए, बस टू एन स्क्वायर याद रखिए। जो भी आपसे पूछे, अगर आपसे पूछ ले कि एन में बताइए, एम में बताइए, तो पहले मैं आपको एम में बताता हूँ। एम में पूछा है तो वन टू थ्री, तीन नंबर पर आ रहा है, तो दो के पा दो गुने तीन का, अगर तीन के स्क्वायर रखते तो कितना होगा, नौ, नौ दूनी के अट्ठारह, यानी राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन बी होगा। अगर उसी तरह से पूछा था कि एन कोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, तो ये चौथे नंबर पे आ रहा है, तो एन के जगह पे चार रखेंगे तो चार चौका सोलह, सोलह दूना का बत्तीस, यानी कि यहाँ पे बत्तीस हो जाएगा। इस तरह से आपको निकालना है। रटना चाहो तो रट सकते हो कि दो होता है इसमें, आठ होता है इसमें, अट्ठारह होता है इसमें, बत्तीस होता है इसमें, उस तरह से आगे आप बढ़ सकते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट वन कि आवर्त सारणी में धातुएं किस ओर स्थित है। आवर्त सारणी में धातुएं किस ओर स्थित है, बताया गया ना आपको कि धातुएं हम लोगों ने बाईं ओर रखा है और अधातुएं को हम लोगों ने दाईं ओर रखा है। तो धातु पूछा है, धातु हम लोगों ने बाईं ओर रखा है। क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन ए बाईं ओर को रखा गया। वर्ग एक के सभी तत्वों की संयोजकता कितनी होती है? वैलेंस इलेक्ट्रॉन, संयोजकता किसे कहते हैं? किसी भी जो तत्व के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन होता है उसी को कहा जाता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन, या फिर इसको संयोजकता हिंदी में कहते हैं। तो देखिए अगर हम फर्स्ट वर्ग की बात करते हैं तो फर्स्ट वर्ग में देखा था कि हाइड्रोजन आता है, लिथियम आता है, तो चलो लिथियम को उठाते हैं। तो लिथियम में अगर हम देखें तो इस टोटल इसका इलेक्ट सॉरी एटॉमिक नंबर तीन होता है, तो तीन को अगर हम पूर्ण करेंगे तो दो होगा और एक होगा, यानी कि लास्ट में एक बचता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आगे बढ़ते हैं तो अगर हम देखें आ, सोडियम को ले लीजिए, सोडियम भी इसी के अंतर्गत आता है।
सोडियम हो गया टोटल इलेवन, इलेवन इसका एटॉमिक नंबर। तो अगर हम इसको पूरा करेंगे तो दो, आठ और एक, लास्ट में देखिए एक बचता है। तो बस सिंपल सी भाषा में चलिए एक और ले लेते हैं, पोटेशियम लेते हैं। पोटेशियम आपका उन्नीस पे आता है, तो उन्नीस के आता है तो पहले दो आएगा, उसके बाद आठ भरेगा, फिर उसके बाद आठ भरेगा। अब देखिए दो आठ अट्ठारह, अठारह हो गया तो लास्ट में एक ही बच रहा है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि वर्ग एक के सभी तत्वों की जो संयोजकता होती है वो एक ही होता है। क्लियर, समझ में आ गया? तो सही आंसर ऑप्शन ए को टिक करेंगे। किसी ब्लॉक के यानी कि किस ब्लॉक के तत्वों को संक्रमण तत्व कहा जाता है? बताया गया था कि ट्रांजिशन जो एलिमेंट्स होते हैं डी ब्लॉक के तत्वों को कहते हैं, डी को टिक करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया। एक्टिनाइड्स और लैंथेनाइड्स तत्वों को किस ब्लॉक में रखा गया? एक्टिनाइड्स और लैंथेनाइड्स को, जो लैंथेनाइड होते हैं कितना से कितना, अंठावन से इकहत्तर तक, और ये जो होता है नब्बे से एक सौ तीन तक। तो ये इन सभी को कहाँ पे रखा गया? एफ ब्लॉक में रखा गया, ऑप्शन सी। अगला पॉइंट, निम्नलिखित में से कौन सा अक्रिय गैस एक रेडियो एक्टिव तत्व भी है? एक रेडियो एक्टिव तत्व भी है, कौन सा है? रेडॉन। रेडॉन एक रेडियो एक्टिव तत्व भी है और ये वायुमंडल में नहीं पाया जाता, ये इसे आप याद रखेंगे। रेडॉन एक प्रकार का निष्क्रिय गैस भी है। अधातुओं में से एकमात्र अधातु जो कि द्रव अवस्था में होता है, ध्यान रखिएगा अधातु पूछा जा रहा है, नॉन मेटल पूछा जा रहा है कि जो लिक्विड फॉर्म में होता है, और वो कौन सा है? ब्रोमीन। अगर आपने गलती से भी पारा को टिक किया तो आपने बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी, ये आपका धातु होता है। कमरे के तापक्रम पर पाया जाने वाला लिक्विड एकमात्र जो हाँ, मेटल होता है वो है पारा, जबकि नॉन मेटल की बात करें तो ब्रोमीन, यानी कि अधातु की बात करें तो ब्रोमीन, राइट। अगला पॉइंट्स, आवर्त सारणी के एक ही वर्ग के तत्वों की संयोजी इलेक्ट्रॉन और संयोजकता क्या होगी? आवर्त सारणी के एक ही वर्ग के तत्वों की संयोजी इलेक्ट्रॉन और संयोजकता क्या होगी? तो अगर हम लोग फर्स्ट कॉलम की ही बात करें तो इसमें क्या होगा? फर्स्ट कॉलम में अगर हम लोग लिथियम ले लें, सोडियम ले लें, पोटेशियम ले लें, तो इसमें क्या होगा कि संयोजी इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन की संख्या भी समान होगा और संयोजकता भी समान होगा। तो राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन ए समान होती है। चाहे आप किसी भी आवर्त सारणी के किसी भी वर्ग को उठा लीजिए, सेम कंडीशन होगा, ऑप्शन ए समान होती है, ठीक है। नेक्स्ट वन देखिए, आवर्त सारणी के अंतिम वर्ग यानी कि वर्ग अट्ठारह के तत्वों के बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं बचता है, पूरा पूरा पूर्ण होता है। पूरा पूरा पूर्ण का मतलब लास्ट में आठ आपका पूरा तरह से पूरा हो जाता है। यहाँ पे राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन डी, ठीक है, पूरी तरह से पूर्ण हो जाता है। यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, कोई भी नहीं बचता है। आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, आवर्त सारणी में बाएं से दाएं बढ़ने पर तत्वों की निम्नलिखित में से किसकी वृद्धि होती है? इसे आप याद रखेंगे, ठीक है। तो बाएं से दाएं अगर हम बढ़ते हैं तो यहाँ पे आयनन विभव भी बढ़ता है, अधात्विक गुण भी बढ़ता है। मैंने आपको बताया था कि अगर हम लोग बाएं से दाएं जाते हैं, क्योंकि इधर धातु है इधर अधातु है, तो अगर इधर हम बढ़ रहे हैं तो क्या होगा, अधात्विक गुण बढ़ेगा, तो अधात्विक गुण भी बढ़ रहा है। विद्युत ऋणात्मकता, ऊपर हमने देखा था कि विद्युत ऋणात्मकता बढ़ता है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी को टिक करेंगे, उपरोक्त सभी बढ़ता है, सभी बढ़ता है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। इंडिया डिवाइडेड के लेखक कौन है? तीन से चार सेकंड का समय आपको दिया जाएगा और उसमें अपना राइट आंसर गेस कर लीजिए और लास्ट में कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपने कितना सही किया। ठीक है, तो इंडिया डिवाइडेड के लेखक कौन है? तो सही आंसर क्या होगा? राइट आंसर ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, राजेंद्र प्रसाद यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। सेकेंड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे देखिए तीन पॉइंट्स दिया गया है, वन टू थ्री, तीनों पॉइंट्स को अच्छे से पढ़िए और बताइए कि कौन सा पॉइंट सही है। तो देखिए हम एक एक करके पॉइंट्स को पढ़ते हैं। हिंदी भाषा का प्रथम समाचार पत्र उदंत मार्तंड था, बिल्कुल सही है। सेकेंड पॉइंट कि इस समाचार पत्र को जुगल किशोर शुक्ल ने प्रकाशित किया था, ये भी बिल्कुल सही है। और इसका प्रकाशन कलकत्ता से 1826 ईस्वी में हुआ था। देखिए मैं आपको बता दूं कि जो युगल किशोर शुक्ल है, शुक्ल है, ये जो कहाँ के हैं, तो ये कानपुर के थे, लेकिन इन्होंने कलकत्ता से इसको प्रकाशित किया था 1826 में, तो ये बिल्कुल सही है। तीनों के तीनों पॉइंट यहाँ पे सही हो जाता है। Right answer will be option D. ठीक है, आगे देखिए, उर्दू साप्ताहिक अखबार अल हिलाल का प्रकाशन किसने किया था? अल हिलाल का प्रकाशन किसने किया था? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Option E, Abul Kalam Azad. Abul Kalam Azad. Bombay Chronicle नामक अखबार की शुरुआत किसने की थी? बॉम्बे क्रॉनिकल नामक अखबार की स्टार्टिंग किसके द्वारा की गई थी? फिरोज शाह मेहता के द्वारा 1913 ईस्वी में, ये ध्यान रखना है। शिशिर कुमार घोष का संबंध निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र से था? शिशिर कुमार घोष, शिशिर कुमार घोष अमृत बाजार पत्रिका दो भाइयों ने मिलकर के, एक तो मोतीलाल घोष थे और दूसरा थे शिशिर कुमार घोष, इन्होंने अमृत बाजार पत्रिका की शुरुआत की थी अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में। राइट आंसर ऑप्शन डी को टिक करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए और हमारा ये सीरीज आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर ऑन करिए ताकि आपको इसी तरह की रोज़ाना न्यू वीडियोज़ मिलते रहे और आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी अच्छे तरीके से आपकी प्रिपरेशन हो सके। इंडियन पीपुल के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? इंडियन पीपुल निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई है? Sachidanand Sinha, option D Sachidanand Sinha. Indian unrest के लेखक कौन है? इंडियन अनरेस्ट के लेखक कौन है? वेलेंटाइन सिरोल, ठीक है, Valentine Cyril, option B. Mahatma Gandhi से निम्नलिखित में से संबंध है, यानी महात्मा गांधी से निम्नलिखित में से कौन कौन सा संबंध रखता है? यंग इंडिया, नवजीवन, हरिजन, ये तीनों का संबंध महात्मा गांधी से, यानी ऑप्शन डी को टिक करेंगे। इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? Option C R C Dutt, ठीक है, R C Dutt. Unhappy India के लेखक बताइए, अनहैप्पी इंडिया के लेखक कौन है?
अनहैप्पी इंडिया राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लाला लाजपत राय। ठीक है, लाला लाजपत राय। भवानी मंदिर के लेखक कौन है? भवानी मंदिर के लेखक कौन है? तो right answer option C Aurobindo Ghosh, option C Aurobindo Ghosh. Indian Opinion पत्रिका के संबंध किससे है? इंडियन ओपिनियन पत्रिका का संबंध किससे है? तो महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में इसको स्टार्ट किया था इंडियन ओपिनियन को। हिंद स्वराज के लेखक बताइए कौन है? हिंद स्वराज के लेखक निम्नलिखित में से कौन होंगे? Option A Mahatma Gandhi. My experiment with truth, सत्य के साथ मेरा प्रयोग, किसकी आत्मकथा है? माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, तो right answer option B Mahatma Gandhi correct होगा। मैडम कामा के द्वारा शुरू किया गया समाचार पत्र कौन सा था? मैडम भिकाजी रुस्तम कामा इनका पूरा नाम था। इनके द्वारा शुरू किया गया समाचार पत्र का नाम वंदे मातरम। बस क्वेश्चंस को पढ़िए और राइट आंसर अपने में गेस करिए। और मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि अपने साथ एक नोटबुक और पेन ज़रूर लेकर के रखिए ताकि आप सभी क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट कर पाएँ और लास्ट में आप नीचे कमेंट्स करके बताएं कि कितना सही हो रहा है। इंडियन सोशियोलॉजिस्ट समाचार पत्र की शुरुआत किसने की थी? इंडियन सोशियोलॉजिस्ट समाचार पत्र की शुरुआत किसने की थी? तो right answer option B Shyamji Krishna Varma, Shyamji Krishna Varma. निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? तो बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान यहाँ पे गलत किया गया। तो देखिए यहाँ पे हम राइट आंसर किसे गेस करेंगे, कौन सा मिलान गलत है? तो हिंदू पैट्रियाट हरीश चंद्र मुखर्जी बिल्कुल सही, रस्त गोफ्तार जो कि दादा भाई नौरोजी के द्वारा लिखी गई थी ये बिल्कुल सही है, संवाद कौमुदी राजा राम मोहन राय के द्वारा, और मिरातुल अखबार का संबंध भी राजा राम मोहन राय के साथ ही होगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ऑप्शन डी जो कि गलत है। ठीक है, ऑप्शन डी जिसको हम टिक करेंगे राजा राम मोहन राय सही होगा। कॉमनवेल्थ समाचार पत्र की शुरुआत किसने की थी? कॉमनवेल्थ समाचार पत्र की शुरुआत किसने की थी? तो correct answer option B Annie Besant. ठीक है, एनी बेसेंट ऑप्शन बी को टिक करेंगे। बंगाली के संपादक कौन थे? बंगाली के संपादक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ठीक है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी बंगाली के संपादक थे। तिलक द्वारा केसरी का प्रकाशन किस भाषा में किया गया था? तिलक द्वारा केसरी का प्रकाशन किस भाषा में किया गया था? बाल गंगाधर तिलक ने केसरी और मराठा दो प्रकाशन किया था, जिसमें केसरी का संबंध मराठी भाषा से था जबकि मराठा का संबंध अंग्रेजी भाषा से था। तो ये ध्यान रखिए। फिलहाल यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा मराठी, केसरी का संबंध मराठी भाषा से। नेक्स्ट वन देखिए, गीता रहस्य के लेखक कौन थे? गीता रहस्य के लेखक कौन थे? गीता रहस्य राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बाल गंगाधर तिलक। ठीक है, बाल गंगाधर तिलक। निम्नलिखित में से किस पत्र का प्रकाशन सैन फ्रांसिस्को से प्रारंभ हुआ था? यहाँ पे मैं आपको करीब 50 प्लस समाचार पत्र के बारे में बताने वाला हूँ और अगर आप इतने याद रख लेते हैं तो चाहे किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम्स में आप बैठ जाइए, इससे बाहर आपको कोई भी क्वेश्चंस नहीं देखने को मिलेगा समाचार पत्र से। ठीक है, तो आप इतना ज़रूर याद रखिए जितना यहाँ पे आप इस वीडियो में देखेंगे।
सैन फ्रांसिस्को में प्रारंभ किया गया था गदर पत्र का। Right answer option A, Gadar पत्र का। मराठा तथा केसरी का प्रकाशन किसके नेतृत्व में प्रारंभ किया गया? मराठा तथा केसरी मैंने आपको जस्ट बताया कि बाल गंगाधर तिलक ने लिखा था, यानी ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। सोम प्रकाश का प्रकाशन किसके द्वारा शुरू किया गया? सोम प्रकाश, सोम प्रकाश का प्रकाशन किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ठीक है, ऑप्शन सी ईश्वर चंद्र विद्यासागर। भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार किसे कहा जाता है? भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार के नाम से किसे जाना जाता है? Christopher Das Pal, option B Christopher Das Pal. ध्यान रखिएगा, भारतीय पत्रकारिता के जन्मदाता के रूप में राजा राम मोहन राय को जाना जाता है। तो ये दो क्वेश्चंस कंफ्यूज कर सकता है, याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि अमृत बाजार पत्रिका का प्रकाशन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? ऊपर में हम लोगों ने देखा था अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष दिया गया था, लेकिन यहाँ पे ऑप्शंस में मोतीलाल घोष है। तो मैंने आपको बताया था कि दो भाइयों ने मिलकर के किया था अमृत बाजार पत्रिका, मोतीलाल घोष और शिशिर कुमार घोष। ऑप्शंस में दोनों में से कोई भी रह सकता है। पिछले बार एग्जाम्स में भी यही हुआ था, काफ़ी लोग सोच रहे थे शिशिर कुमार घोष ऑप्शंस में नहीं है। जिन लोगों को ये चीज़ पता था मोतीलाल घोष, उन्होंने तो टिक किया, लेकिन कुछ लोग इसको गलत करके आ गए थे, उन्होंने सही आंसर टिक नहीं किया था। बस इसी की वजह से यहाँ पे इनके नामों को थोड़ा सा छेड़छाड़ कर दिया जाता है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। भारत का पहला हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? ऊपर में ऑलरेडी हम लोगों ने देख चुका था, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र था उदंत मार्तंड, जो कि 1826 में युगल किशोर शुक्ल के द्वारा स्टार्ट किया गया था कलकत्ता से। ठीक है, याद रखिएगा कलकत्ता से। आगे बढ़ते हैं, 1909 में लीडर का संपादन किसने किया था? 1909 में लीडर का संपादन किसने किया था? ये प्रश्न भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लीडर मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा, ऑप्शन डी महामना के नाम से इसको जाना जाता है। सबसे पहले भारत में किसने प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की थी? भारत में सबसे पहले प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना पुर्तगालियों के द्वारा की गई, यानी ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? क्या होगा राइट आंसर? भारत का पहला समाचार पत्र था द बंगाल गजट, यानी ऑप्शन डी। बंगाल गजट किसने लिखा, कब लिखा, ये हम आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वन कह रहा है कि 1861 में इंडियन मिरर समाचार पत्र का संपादन व प्रकाशन किसने किया था? इंडियन मिरर 1861 में मनमोहन घोष के साथ साथ देवेंद्रनाथ टैगोर। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है, बताइए। यहाँ पे कौन सा मिलान गलत तरीके से किया गया? चलिए देखते हैं। ऊपर में आपको बताया गया था कि सोम प्रकाश, ठीक है, सोम प्रकाश के साथ ईश्वरचंद्र विद्यासागर होगा, लेकिन सत्य प्रकाश के साथ नहीं। सत्य प्रकाश के साथ करसोन दास मलजी होता है, जिसको कहीं कहीं मुलजी लिखता है सर, करसोन दास मुलजी, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे ये पॉइंट गलत है, यानी राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए। इंदु प्रकाश रनाडे के साथ संबंध है, युगांतर अरविंद घोष के साथ साथ भूपेंद्र दत्त, ये याद रखिएगा, और इंडिपेंडेंट मोतीलाल नेहरू, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे दो पॉइंट्स और, और अगला प्रश्न ये कि प्रताप का प्रकाशन कानपुर से किसके द्वारा किया गया? प्रताप, प्रताप का प्रकाशन किया गया था कानपुर से गणेश शंकर विद्यार्थी, यानी option D Ganesh Shankar Vidyarthi. The Bengal gazette के संबंध में कौन सा कथन असत्य है?
तो मैंने आपको बताया था ना कि ऊपर में हम लोग ज़्यादा डिस्कस नहीं किए, द बंगाल गजट भारत का पहला समाचार पत्र था। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट से ध्यान रखना है कि यह भारत का पहला अंग्रेजी भाषा का समाचार पत्र था, बिल्कुल सही है। इसका प्रकाशन कलकत्ता से किया गया था, ये भी बिल्कुल सही है। इसका प्रकाशन सत्रह सौ चौरासी में जेम्स ऑगस्टम हिक्की के द्वारा किया गया, ये पॉइंट गलत है। यहाँ पे सत्रह सौ चौरासी नहीं सत्रह सौ अस्सी होना चाहिए, ठीक है, सत्रह सौ अस्सी में किया गया था, ये ध्यान रखना है। और यही पॉइंट यहाँ पे गलत बन जाता है और हम ऑप्शन सी को टिक करेंगे जो कि असत्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कॉमरेड और हमदर्द का प्रकाशन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया? कॉमरेड और हमदर्द का प्रकाशन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया? आशा करता हूँ कि आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को Subscribe कर रखा होगा। नहीं Subscribe किए तो यार प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर सेट रखिए ताकि हमारे द्वारा डाली गई सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलती रहे। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि कॉमरेड और हमदर्द के जो प्रकाशन थे मोहम्मद अली, यानी option B Mohammad Ali. Next one, Samachar Chandrika निम्नलिखित में से किसके विचारों के विरोध में प्रकाशित किया गया था? समाचार चंद्रिका निम्नलिखित में से किसके विचारों के विरोध में प्रकाशन किया गया था? तो राजा राम मोहन राय, ठीक है, राजा राम मोहन राय। अगला प्रश्न है कि गुजराती भाषा में अखबार सौदागर का प्रकाशन किसने किया? अखबार सौदागर का प्रकाशन गुजराती भाषा में किसने किया था? तो यहाँ पे हम सही आंसर टिक करेंगे ऑप्शन सी, दादा भाई नौरोजी, ठीक है, दादा भाई नौरोजी। रस्त गुफ्तार पिछली बार एग्जाम्स में पूछा गया, ये आप इसको याद रखेंगे। सोम प्रकाश नामक पत्र किसने लिखा था? सोम प्रकाश ऑलरेडी डिस्कस कर किया जा चुका है। देखिए यहाँ पे हम सोम प्रकाश की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे मैं प्रकाश से संबंधित दो तीन पॉइंट्स बताता हूँ। पहला आपको याद रखना है सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है, सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती। सेकेंड पॉइंट की बात करें तो सत्य प्रकाश, सत्य प्रकाश ऊपर में देखा था करसोन दास मलजी, ठीक है, करसोन दास मलजी। और यहाँ पे आप देख रहे हैं सोम प्रकाश, तो सोम प्रकाश का संबंध ईश्वर चंद्र विद्यासागर, यानी ऑप्शन हम यहाँ पे डी को टिक करेंगे। ये बहुत अच्छा पॉइंट बनता है, आप इसको याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है। फारसी भाषा में साप्ताहिक मिरातुल अखबार को किसने प्रकाशित किया? मिरातुल अखबार को किसने प्रकाशित किया? तो सही आंसर क्या है? फारसी भाषा में मिरातुल अखबार स्टार्टिंग में ही हम लोगों ने डिस्कस किया था, किसका? राजा राम मोहन राय होगा, यानी ऑप्शन डी। अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार की शुरुआत किसने की थी? अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान नामक अखबार की स्टार्टिंग तारकनाथ दास, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, कौन सा मिलान सही है? तो ध्यान से बताइए कि कौन सा मिलान यहाँ पे सही तरीके से किया गया। तो यहाँ पे बताइए कि कौन किसके साथ सही तरीके से मैच किया गया, कौन सा मिलान सही होगा। भवानी मंदिर की बात करें तो Varindra Kumar Ghosh, home and the world Rabindranath Tagore, ये भी सही है।
हिट्स फॉर सेल्फ कल्चर की बात करें तो यहाँ पे सही आंसर होगा लाला हरदयाल, ना कि वैलेंटाइन सेरोल। ये पॉइंट गलत बन जाता है। फ्री हिंदुस्तान तारकनाथ दास ऑलरेडी ऊपर में देख चुके थे, तो वहाँ पे फर्स्ट, सेकंड और फोर करेक्ट होगा, यानी ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम किसका सही आंसर करते हैं? Hits for self culture Lala Hardayal. ठीक है, लाला हरदयाल, आप इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। ए नेशन इन मेकिंग के लेखक कौन है? ये प्रश्न भी अक्सर पूछा जाता है, आप इसको एकदम वीवीआई रखिए कि ये प्रश्न पूछा जाता है। A nation in making Surendranath Banerjee. ठीक है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ऑप्शन ए। मराठी भाषा में केसरी और अंग्रेजी भाषा में मराठा का संपादन किसने किया? ये क्वेश्चन आपके सामने ये थर्ड टाइम यहाँ पे शो किया जा रहा है। तो केसरी का ध्यान रखना है, केसरी जो है मराठी भाषा में था, जबकि अंग्रेजी भाषा में इन्होंने मराठा लिखा था। थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकते हैं। ठीक है, ये जो लिखी गई थी बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखा गया था, तो इसको याद रखना है। एनी बेसेंट निम्नलिखित में से किसका प्रकाशन नहीं की? यानी एनी बेसेंट ने निम्नलिखित में से किसका प्रकाशन नहीं की? क्या होगा राइट आंसर बताइए। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हम कह सकते हैं सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए इंडिपेंडेंस। इंडिपेंडेंस इसके द्वारा लिखी गई नहीं है, जबकि न्यू इंडिया कॉमनवेल्थ इन्हीं के द्वारा लिखा गया। अब आपको नीचे कमेंट्स करके बताना है कि इंडिपेंडेंस किसके द्वारा लिखी गई, क्योंकि आपने सब कुछ पढ़कर क्या है तो आपको ये बताना फ़र्ज़ बनता है कि इंडिपेंडेंस के लेखक कौन थे। कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अंग्रेजी साप्ताहिक वंदे मातरम के संपादक कौन थे? वंदे मातरम के संपादक कौन थे? Correct answer option B Aurobindo Ghosh. ठीक है, अरविंद घोष। इंडियन मिरर की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? इंडियन मिरर की स्थापना किसने की थी? देवेंद्रनाथ टैगोर के साथ साथ मनमोहन घोष। ऑप्शन डी को टिक करेंगे, बी और सी दोनों। सुलभ समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया? सुलभ समाचार पत्र का प्रकाशन निम्नलिखित में से किसने किया था? यहाँ पे हमारा सही आंसर बन जाता है केशव चंद्र सेन। सुलभ समाचार पत्र केशव चंद्र सेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवि वचन सुधा नामक पत्रिका का संपादन या फिर प्रकाशन कह सकते हैं किसने किया? कवि वचन सुधा नामक पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? क्या होगा राइट आंसर आपके अकॉर्डिंग? तो अगर आपने ऑप्शन ए को टिक किया तो बिल्कुल सही जवाब है भारतेंदु हरिश्चंद्र, ऑप्शन ए। अठारह सौ निन्यानवे में हिंदुस्तान स्टैंडर्ड्स अंग्रेजी मासिक पत्रिका का स्थापना किसने किया था? हिंदुस्तान स्टैंडर्ड्स। तो right answer will be option A Sachidanand Sinha. ठीक है, अठारह सौ निन्यानवे में हिंदुस्तान स्टैंडर्ड्स अंग्रेजी मासिक पत्रिका का स्थापना किया गया था सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा। द पीपुल्स नामक अंग्रेजी जर्नल का प्रकाशन किसने किया? अंग्रेजी जर्नल का प्रकाशन किसने किया था? तो ऑप्शन बी लाला लाजपत राय। ठीक है, लाला लाजपत राय।
अगला प्रश्न, मराठी पत्रिका बहिष्कृत भारत, ये भी अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन जाता है। बताइए बहिष्कृत भारत किसने प्रकाशित किया? भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो बताइए यहाँ पे कौन सा मिलान गलत तरीके से मैच किया गया। ऊपर में देखा था कॉमरेड और हमदर्द मोहम्मद अली के साथ बिल्कुल सही। लाइफ डिवाइन की बात करें तो अरविंद घोष, ये भी बिल्कुल सही है। और अभ्युदय की बात करें तो राजा राम मोहन राय, यहाँ पे ये पॉइंट गलत है क्योंकि अभ्युदय का संबंध मदन मोहन मालवीय जी के साथ होगा, तो राइट आंसर ऑप्शन सी को टिक करेंगे जो कि गलत है। India for Indians Chittaranjan Das, यहाँ पे बिल्कुल सही है, तो correct answer will be option C. आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट याद रखिएगा, India for Indians Chittaranjan Das के द्वारा लिखा गया था, लेकिन भारत भारतीयों के लिए, अगर इसी चीज़ को हिंदी में कन्वर्ट कर दें भारत भारतीयों के लिए, तो ये एक प्रकार का नारा था जो कि आर्य समाज के द्वारा दिया गया था। ये चीज़ आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, समाचार पत्रों की समीक्षा के लिए गठित प्रेस कमेटी 1921 में हुई थी, तो इसके अध्यक्ष कौन थे? प्रेस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? तेज बहादुर सप्रू, ठीक है, Tej Bahadur Sapru option C. India wins freedom किसकी आत्मकथा है? इंडिया विंस फ्रीडम किसकी आत्मकथा है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा? इंडिया विंस फ्रीडम आत्मकथा है किसकी? तो right answer will be option B, Abul Kalam Azad, ठीक है, अबुल कलाम आज़ाद। नेक्स्ट वन है, 1913 में किन्होंने अल विलाग का प्रकाशन किया था? 1913 में किन्होंने अल विलाग का प्रकाशन किया था? तो सही आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है, अबुल कलाम आज़ाद। अब आपके लिए एक छोटा सा क्यूज का क्वेश्चन है कि वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक कौन थे? वॉइस ऑफ इंडिया के संपादक कौन थे? इसका राइट आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करके बताना है कि राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। अगर आपको इसके बारे में अच्छे तरीके से और भी जानकारी देनी है तो आप जानकारी दे सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। और साथ ही साथ Paid कोर्सेज के लिए आप हमारे एप्लीकेशंस को डाउनलोड करिए, स्टोर सेक्शन में जाइए, वहाँ पे अपनी मनपसंद की जो भी कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आज ही ज्वाइन कीजिए, काफ़ी कम कीमत पर आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.